जीवन में प्रेम का स्थान बहुत ही महतपुर्ण होता है प्रेम के बिना इस संसार की कलपना भी नहीं कि जा सकती है कोई भी इंसान जीवन भर एक सच्चे प्रेमी की तलाश में रहता है किसी को उसका चाहा हुआ प्यार मिल जाता है तो वहीं किसी के जोली में आता है तो सि इंतजार और तनहाई वैदिक जोतिस में सुक्र को प्रेम का कारक ग्रह कहा गया है प्रेम में सफलता मिलना या रिष्टों में दराराना ये सब ग्रहों के चाल पर निर्भर करता है पतना के मशुर जोतिस वीद डॉक्टर स्रीपती तिरपाठी के अनुसार चार पापी ग्र आपका प्रेम राश्विफल कैसा रहेगा जानिये पतना के मशुर जोतिस वीद डॉक्टर स्रीपती तिरपाठी के तरफ से सबसे पहली रासी मेश रासी की लव रासी फजानिये मेश रासी के जातकों के लिए इस बर्स पूरे सनी का प्रभाव उनके एकातस भाव पर रहने वाला है इस भाव में बिराजवान सनी के द्रिस्टी आपके पंचम भाव यानि प्रेम के भाव पर होगी गुरु भी लक्न में बिराजवान होकर पंचम पर द्रिस्टी दे रहे हैं राहु का घोचर आपके सईया सुख के भाव को प्रभावित कर रहा है ऐसे में आपको बता दे कि कहा जा सकता है कि मेश रासी के जात्रकों को इस बस अपने प्रेम संबंधों में थोड़ी कठिनाई का सामना करना पर सकता है इसलिए उन्हें सतरक रहना होगा सनी एक धीमाग्र है जो कि आपके प्रेम में बाधा पैदा कर सकता है इस साल अगर आप किसी को प्रपोज करना चाह रहे हैं तो आपको काफी सोच समझ कर आप आपको आगे बढ़ना होगा अगर आप विवाही थे तो ऐसा हो सकता है कि आपके रिष्टे में किसी गलत पहमी का जन्म हो जाए अगली रासी जो है ब्रिष रासी का लव राशी फल 2424 का जानिये ब्रिष रासी के जातकों के लिए साल 2024 प्रियम के मामले में मिरा जुला रहने वाला है इस साल केतू का प्रभाव आपके पंचम भाव पर होगा और राहु की भी द्रिस्टी पंचम पर होगी गुरु का गोचर मई बहीने तक 12 सुभाव में होगा इस साल आपके जीवन में किसी पार्टनर की इंट्री हो सकती है यू कहें किसी नए अपोजिट सेक्स की इंट्री हो सकती है लेकिन काफी सोच समझ कर आपको आगे बढ़ना होगा कई ऐसा नहों कि आपको प्रियम में लगाओं का सामना करना पड़ जाये है अगली जो रासी है वह मितुन लव रासिफल दोचार चौवीश ने मितुन रासी के जात्मों को साल दोचार चौवीश में अपने सच्य प्रेमी से मिलने का मौका मिलने वाला है आप इस साल काफी रोमांटिक रहने वाले हैं और आप पूर्णता कोशिस करेंगे इस साल आपको एक ऐसे प्रेमी से मिलने का मौका मिलेगा जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देगा भले ही आप कुछ समय के लिए अकेला महसूस कर सकते हैं लेकिन आपका जो प्रेमी है आपको बहुत ही किमती समझता है करक जात्कों के लिए साल दोहजार चौविस प्रेम और बैबाहिक जीवन के नजरिय से एक अच्छा वर्ष सावित होने वाला है साल के शुरू से ही ग्रह आपके अनकूल रहने वाले हैं ऐसा लग रहा है जैसे इस साल आपकी हर मनोकामना पूरी होगी साल के शुरू में ही आ आपका प्रेम प्रस्ताव आपके प्रेमी के द्वारा स्विकार किया जा सकता है तो अगली रासी है सिंग ने लव राशिफल दोहजार चौविस सिंग रासी के जातकों के लिए साल दोहजार चौविस प्रेम के मामले में थोड़ा चुनौति भरा हो सकता है आपके जीवन में अप्रत्यासित चीजें जो हो सकती है और आप अपने आपको इनसे बहुत कुछ आपको इससे सीखने को विलेगा आपके पंचम भाव पे जो स्मबंध में कुछ कठनाईों का सावन करना पड़ेगा कन्या रासी के जातकों के लिए प्रेम संयल से लिहाज से यह साल अच्छा रहने वाला है यह साल आपके लिए काफी चीजें अपने आप में समेटे हुए हलांकि आपको प्रेम से जुड़े मामलों में किसी भी प्र तूला लभ रासी फल दोहजाबर चोविस जानिए तूला राशी के जात्कों के लिए साल नहां जोलुब्स प्रियम से जुने मामनों में अच्छी सफलता देने वाला रहने वाला है इस साल अपने ब्यक्तिकत रिस्ते में बहुत प्रगती करने वाले आप हैं आपका प्रिवीन आपकी बात को और आपकी भावनाओं को इस साल काफी अच्छा महत्त देने वाला है ब्रिस्टिक लव रासिफल 2024 ब्रिस्टिक रासि के जातकों के लिए यह साल जुनून और इसक देने वाला रहने वाला है साल 2024 में आपको अपनी ही जैसा कोई साहसी प्रेमी प्राप्त हो सकता है साल के सुरू में ही पंचम भाव में राहू और शुक्र के बीच का सम्मन रिष्टों में तिबता देने वाला रहने वाला है अगली रासि जो है वह धनू रासि है धनू लव रासिफल 2024 जानी है साल 2024 के प्रेम के लिहाद से देखें तो धनू रासि के जातकों के लिए मंगल ही मंगल होने वाला है मकर लव राशिफल 2024 जानी है साल 2024 मकर रासि के जातकों के लिए शांदार रहने वाला है अगली रासी जो है वह कुम्ब लव राशिपल दोहजार चौबिस है अगर वात की जा तो कुम्ब रासी की तो साल दोहजार चौबिस प्रेम के लिहाज से आपके लिए अधुत अन्हों लेकर आने वाला है साल दोहजार तीस की यादें आपके जिहन में भले ही रहें लेकिन इस साल आपको प्रेम में वास्तविक सफलता मिलने वाली है अगली रासी जो है वह अंतिम रासी है बीन रासी है मीन लव रासी फल दोहजार चौबिस बीन रासी के जातकों के लिए साल दोहजार चौबिस बेहद ही अच्छा रहने वाला है मित्र की ओसे प्रेम का प्रस्ताव आपको में सकता है इस साल आपका रिष्टा और भी परिपक को होगा जो जातक साधी करना चाह रहे हैं उनके लिए सुरू के चार महीने बहुत ही अच्छे सावित होने वाले हैं इसके अलावा आपका परिवार भी आपके रिष्टे को श्विकार करेगा इस साल आपको अपने जीवन साथी की शेहत का भी ध्यान रखना होगा क्योंकि शुर्य और सनी का प्रभाव साफ दिखाई दी रहा है पतना से लोकल एटिंग के लिए सचदार नंद की है रिपोर्ट